Hlo dosto, Mai Harshita और आप देख रहे हैं Twins my world. बहुत सारे ऐसे दंपति हैं जिन्हें बच्चे होने का सुख नहीं प्राप्त होता है, वो काफ़ी दुखी रहते हैं, बहुत सारी कोशिशों के बाद भी वो सफल नहीं हो पाते। लेकिन मैं उनसे एक ही बात कहना चाहूँगी कि अगर आप किसी चीज़ को बहुत दिल से चाहते हैं तो सब कुछ उसके ऊपर छोड़ दीजिए, विश्वास रखिए, एक फेथ रखिए कि आपको ज़रूर ये चीज़ होगा। और आज इस फेथ के साथ मैं एक उपाय भी आपको बताने वाली हूँ, उसको प्लीज़ आप ध्यान से सुनिए। कंसीव करने का जो सबसे, जो आप अगर मंथली पीरियड की अगर बात कैलकुलेट की जाए तो जो सबसे फेवरेबल जो टाइम होता है, जो फर्टाइल टाइम होता है, वो होता है कि जिस दिन आपका ओव्यूलेशन होता है, यानी कि जिस दिन फीमेल बॉडी पार्ट से अगर एग रिलीज़ होता है और सही समय पे अगर वो स्पर्म के साथ फर्टिलाइज हो जाए तो ही आप pregnancy आपकी कंसीव होती है। उसके अलावा आपका बाकी रिलेशन से भी कोई ज़्यादा मतलब नहीं होता है। आप किसी भी दिन रिलेशन प्लान करते हैं उतना मैटर नहीं करता है, लेकिन अगर आप ओव्यूलेशन टाइम पे, ओव्यूलेशन डे के दिन अगर आप प्लानिंग करते हैं तो आपके pregnancy conceive होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, 99% से ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आज मैं बताती हूँ कि बिना किसी किट के आप कैसे ओव्यूलेशन डे का पता लगाइएगा, कैसे करिएगा। तो सबसे पहली बात, जैसे ही आपका पीरियड, जो भी आपका साइकिल चलता है, चाहे वो 28 दिन का हो, 30 दिन का हो, 32 दिन का हो, नो मैटर, या फिर अगर आपका शॉर्ट भी टाइम चलता है, आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल सी ट्रिक बताती हूँ आपको। आप जैसे जैसे देखिएगा कि ओव्यूलेशन जब भी होता है, आपके शरीर आपको कुछ संकेत देता है, कुछ ऐसे बदलाव होते हैं आपके शरीर में, जिससे कि आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये मेरा जो टाइम है वो ओव्यूलेशन टाइम है। जैसे आपके शरीर में जो बदलाव आता है वो होता है आपके बॉडी का टेम्परेचर, यानी बेसल टेम्परेचर। जब भी आपका पीरियड आता है, अगर आपको फॉलो करना है तो एकदम कंप्लीट आप इसको फॉलो करिए, आप डेफिनेटली अपने अंदर चेंज महसूस करिएगा और ऐसा होगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, बिना किसी दिन का गैप किए हुए एक फेथ के साथ आपको ये सारी चीज़ें करनी है। जिस दिन आपका पीरियड आता है उस दिन आपको अपना बॉडी टेम्परेचर सुबह में जगते हुए नापना है। ऐसे ही करते डे टू का नापना है, डे थ्री का नापना है, करते करते आपको पूरे दस दिन अपने बॉडी का टेम्परेचर देखना है। चाहे वो आपका पीरियड 21 दिन का चलता हो, 22 दिन का चलता हो, 30 दिन का चलता हो, 35 दिन का, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपको आपके स्टार्टिंग टाइम से आपको 10 दिन तक लगातार अपने बॉडी का टेम्परेचर सुबह में ज़रूर चेक करना है और उसे कॉपी पर नोट भी करना है। और आप नेक्स्ट डे आप देखिएगा 11 डे के बाद से आपको ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका साइकिल कितने भी टाइम चल रहा हो, लेकिन 10 से जो 20 दिन का जो वक्त होता है आपके मोस्ट फर्टाइल डे में आता है और उस समय ओव्यूलेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इलेवेंथ डे को भी आपको चेक करना है, लेकिन विदाउट किसी भी गैप किए बगैर। तो इलेवन डे भी, भी जब आपको लगेगा कि आपका टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, तो आप उस डे को थोड़ा सा नोटिस करिए और उस दिन आप pregnancy प्लान करने के बारे में सोचिए और रिलेशन के प्लान करने के बारे में सोचिए। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके साथ साथ आपको करना क्या है कि जिस समय आपका पीरियड ओवर हो जाता है, मे बी चार दिन चलता हो, पाँच दिन चलता हो, नो मैटर, उसके बाद से आपको टू फिंगर टेस्ट करना है। अब ये टू फिंगर टेस्ट होती क्या है, तो आपको करना क्या है कि आपको कंफर्टेबली एक जगह पे खड़े होना है और आपको अपने वेजाइना के अंदर अपने फिंगर को इंसर्ट करना है। लेकिन शर्त ये होनी चाहिए कि आपका हाथ बिल्कुल अच्छी तरह से क्लीन होना चाहिए, नाखून भी अच्छे से ट्रिम्ड होने चाहिए ताकि आपको अदर किसी भी इन्फेक्शन का डर नहीं हो। और उसके बाद आपको रोज़ अपने वेजाइना में ये चेक करना है कि आप कैसा, मतलब आपके इंसर्ट हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है। तो ऐसा होता है कि आपको थोड़ी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होगी, पेन भी हो सकता है और मे बी आपका फिंगर अंदर नहीं जाए। लेकिन जैसे जैसे आप eight day, nine day, ten day, रोज़ अगर सुबह में या कभी भी आपको टाइम मिले तो आप ये चीज़ अपने साफ हाथों के साथ ज़रूर करिएगा और देखिएगा कि जब आपका एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा, may be eleven, twelve, thirteen day, जो भी अगर ऐसा समय आता है तो आप देखिएगा कि उस दिन आपका आसानी से फिंगर अंदर भी चले जा रहा है और साथ ही साथ आपके फिंगर में थोड़ी सी चिकनाई भी रहती है। चिकनाई जैसे कि एक, एक जो वाइट होता है, यानी अंडे का जो सफ़ेद पोर्शन होता है, उस तरह की कुछ चिकनाई आपको दिखाई देगी और मे बी शायद वो चिकनाई को अगर आप देखिएगा तो वो एक तार जैसा भी आपको फैलता हुआ दिखाई देगा। तो इस समय आपको समझ जाना है कि जब आपका ओव्यूलेशन होता है तो इस तरह के तरल पदार्थ आपके शरीर से निकलते हैं, तो आपको ये मान के चलना चाहिए कि वो आपका ओव्यूलेशन डे हो सकता है। और ये ओव्यूलेशन डे के ही दिन आप रिलेशन प्लान करें ऐसा मत करिए, आप उसके ऑल्टरनेट डे पे रिलेशन प्लान कर सकते हैं। जो मेल स्पर्म होता है वो three to four days alive रह सकता है, लेकिन उसी दौरान अगर जिस दिन ओव्यूलेशन होती है उस दिन एग रिलीज होता है जिसका जो लाइफ स्पैन है वो वन डे है। तो अगर आप ऑल्टरनेट डे पे अगर रिलेशन प्लान करते हैं तो ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि आपका जैसे ही एग रिलीज़ हो वो स्पर्म के साथ फर्टिलाइज हो जाए और आप कंसीव कर जाओ। तो इस उम्मीद के साथ, इस फेथ के साथ आप इस चीज़ को फॉलो करिए और देखिएगा कि आप एक बार ज़रूर आपके साथ अच्छा होगा, आप कंसीव भी कर जाइएगा। लेकिन ये विश्वास के साथ ये सारी चीज़ें फॉलो करिए विदाउट एक दिन का भी गैप किए हुए। अगर आप सीरियसली माँ बाप बनना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चीज़ को ज़रूर फॉलो करिए। तो होप आपको मेरा ये टिप थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ऐसे लोगों के साथ शेयर करिए जिसको इस वीडियो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इस वीडियो से उनका भी कुछ फ़ायदा हो जाए। तो अगर चैनल पसंद आ रहा है, वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो एक बार सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। Thank you so much for watching Twins My World.